तो इस कहानी की शुरुआत होती है और हमें एक किंगरे नाम की लड़की को दिखाया जाता है जो कि अपने प्रेमी का पिछले हजारों सालों से इंतजार कर रही है। तभी यहाँ पर किंगरे का दोस्त शैंग आता है जो कि उसे कहता है कि तुम्हें अब इंतजार नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसने देवताओं के वसूलों को तोड़ा था जिसकी वजह से उसका जन्म अभी तक नहीं हो पाया है। लेकिन यहाँ पर किंगरे कहती है कि कितने भी हजारों साल गुजर जाए, लेकिन मैं इसी तरीके से उसका इंतजार करती रहूंगी। अब यहाँ पर हमारे हीरो की एंट्री होती है जिसका नाम किंग डोटी होता है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि उसके इलाके में चुड़ैलें आ चुकी हैं जो कि वहाँ के नौजवानों की रूहों को चुरा रही हैं। यहाँ पर किंग डोटी की फाइट एक चुड़ैल के साथ हम देखते हैं। यहाँ पर वो चुड़ैल उसे मारने की बहुत प्रयास करती है, लेकिन यहाँ पर किंग डोटी और उसके लोग उसे मार देते हैं और यहाँ पर किंग डोटी आखिरकार उसकी रूह को कैद कर लेता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि किंग डोटी सारी चुड़ैलों की रूहों को इसलिए कैद कर रहा था कि वो अपने मास्टर का इलाज कर सके, क्योंकि वो बहुत बीमार है। अब दूसरी तरफ हमें चुड़ैलों की रानी को दिखाया जाता है जो कि सारी चुड़ैलों को ये बता रही होती है कि तुम्हें पहाड़ी की दूसरी तरफ जाना चाहिए जहाँ पर एक जादुई पेड़ है और उस पेड़ की हिफाजत करने वाले लोगों के पास जादुई फल हैं और उन फलों को हासिल करने के बाद तुम्हें बहुत सारी ताकतें मिलेंगी। अब यहाँ पर हम किंग धोती को देखते हैं जिसे चुड़ैलों के प्लान का पता चल जाता है, जिसके बाद वो उन्हें रोकने के लिए उनके पीछे जाने लगता है। अब वहाँ पहुंचने के बाद उसकी मुलाकात उस दरख्त की हिफाजत करने वाले शैंग से होती है जो कि किंग रे का बहुत अच्छा फ्रेंड होता है। लेकिन यहाँ पर उसके दोस्त मना करते हैं कि तुम्हें वहाँ पर नहीं जाना चाहिए। लेकिन इसी दौरान इन बातचीत में इन लोगों की फाइट हो जाती है, जिसका फायदा उठाकर चुड़ैलें भी वहाँ पर आ जाती हैं। अब यहाँ पर देखते देखते ये चुड़ैलें किंग धोती के साथ लड़ने लग जाती हैं और यहाँ पर ये अपना जहरीला फन किंग धोती के सीने पर मार देती है, जिसकी वजह से किंग धोती की सारी ताकत नजाया होने लग जाती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो एक झील में गिर जाता है और यहीं पर हमें एक बहुत ही बड़ा स्नैक दिखाई देता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि किंगरे उठाकर धोती को अपने साथ ले जाती है, जिसके बाद वो उसकी मरहम पट्टी करती है। अब हम देखते हैं जैसे ही किंग धोती को होश आता है तो वो उससे पूछता है कि आखिर मैं कहाँ पर हूँ, जिस पर वो कहती है कि तुम मेरे घर पर मौजूद हो। यहाँ पर यह बताती है कि वो किंग धोती का इंतजार पिछले हजारों सालों से कर रही है और पिछले हजारों सालों पहले हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। जिसके बाद धोती कहता है कि तुम चुड़ैल हो। यहाँ पर धोती इंगरे की बात नहीं मानता, जिसके बाद वो वहाँ से भागने लगता है, लेकिन उसका पाँव किसी चीज से स्लिप होकर वो नीचे गिरने लगता है। लेकिन वहाँ पर दरख्त के पत्ते उसे बचाकर ऊपर उठा लेते हैं। तब यहाँ पर किंगरे कहती है कि मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम्हारा और मेरा बहुत पुराना रिश्ता है, इसलिए जब भी तुम नीचे गिरने वाले होगे तो ये दरख्त के पत्ते तुम्हें उठा लेंगे। इसके बाद इंगरे किंग धोती को उस दरख्त के पास लेकर जाती है और यहाँ पर वो उसे बताती है कि आज से हजार साल पहले तुम इस दरख्त के रखवाले हुआ करते थे और तुम इसी दरख्त की पूजा किया करते थे, क्योंकि इस दरख्त की हिफाजत तुम्हारी जिम्मेदारी थी। और यहाँ पर वक्त गुजरने के साथ साथ तुम्हें मुझसे प्यार हो जाता है और तुमने इस दरख्त की शक्तियों को और अब खुद को मेरे साथ शेयर किया, जिसकी वजह से यहाँ के देवताओं को गुस्सा चढ़ गया, जिसके बाद उन्होंने तुम्हें मार डाला और तुमसे तुम्हारी तमाम ताकतों को छीन लिया। तब यहाँ पर किंग धोती उससे कहता है कि तुम ये कैसी बकवास स्टोरी सुना रहे हो, मुझे किसी बात पर तुम्हारी यकीन नहीं है। और वो कहता है कि मैं कोई पुनर्जन्म नहीं हूँ। इतने में ही शेंग वहाँ पर आता और उससे कहता है कि ये किंग धोती नहीं है जिसका तुम सालों से इंतजार कर रही हो। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि किंग धोती जैसे ही वहाँ से गुजर रहा होता है तभी वहाँ पर किंग रे की छोटी बहन आ जाती है, और वो किंग धोती पर जादू करके उससे जादुई शक्तियां छीनने लगती है। लेकिन इसी दौरान किंग धोती को होश आ जाता है। अब इससे पहले कि किंग धोती उस पर अटैक करता है, इससे पहले ही वो किंग धोती पर अटैक कर देती है। अब इसी दौरान वो उसकी सारी शक्तियां छीनने वाली होती है। तभी वहां पर किंगरे आ जाती है और उसको उठाकर एक साइड पर फेंक देती है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो किंगरे की बहन नहीं बल्कि एक चुड़ैल होती है, जो कि किंगरे की बहन की जिस्म को यूज कर रही थी। यहाँ पर वो चुड़ैल किंगरे को जख्मी कर देती है, लेकिन यहाँ पर किंगरे को गुस्सा भी आ जाता है, जिसकी वजह से वो एक बहुत बड़ी स्नैक बन जाती है और तभी उस चुड़ैल पर अटैक करने लगती है, जिसकी वजह से वो चुड़ैल वहां से डरकर भाग जाती है। और यहाँ पर किंगरे भी अपनी जान बचाकर कैसे कैसे वहां से भाग निकलता है और वापस अपनी बस्ती में आ जाता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं किंग धोती अपने मास्टर के पास आता है, जो कि बहुत ज्यादा बीमार होते हैं, जहाँ पर वो उसे बताते हैं कि मैंने तुम्हारे उस टापू पर चुड़ैलों को मारकर उनकी शक्तियों को लाने को कहा था ताकि मैं दोबारा से ठीक हो सकूं, लेकिन यहाँ पर मैंने सुना है कि तुम वहाँ पर जाकर किसी चुड़ैल को अपना दिल दे बैठे हो। लेकिन यहाँ पर यह मास्टर से कहता है कि मुझे वहाँ पर एक किंगरे नाम की चुड़ैल मिली थी, जिसने मुझे बताया कि ये मेरा पुनर्जन्म है और हम पिछले जन्म में प्रेमी थे, लेकिन मैंने उसकी कोई भी बात नहीं मानी और मैं वहां से चला आया। तब यहाँ पर इसका मास्टर कहता है कि मुझे उसी चुड़ैल की शक्तियां चाहिए। और इसी दौरान हम देखते हैं कि चुड़ैलों की महारानी यहाँ पर आ जाती है और वो मास्टर से कहती है कि किंग धोती को मेरे हवाले कर दो, नहीं तो मैं पूरे गांव वालों को मार डालूंगी। जिसके बाद यहाँ पर और भी वॉरियर्स मिलकर किंग डो के साथ वहाँ पर उससे लड़ने लगते हैं, लेकिन वो चुड़ैल बहुत ही ज्यादा पावरफुल होती है और आखिरकार वो किंग धोती को अपने साथ पकड़कर अपनी जगह पर लेकर चली जाती है। अब यहाँ पर वो चुड़ैल किंग डो से कहती है कि तुम्हारे पास जो जादुई शक्तियों वाला फल है वो मुझे दे दो। जिसके बाद किंग धोती उसे देने से मना कर देता है, तो वो चुड़ैल खुद ब खुद किंग धोती की बॉडी में से उस फल को निकाल लेती है। अब यहाँ पर किंग धोती के जिस्म से वो फल निकलने के बाद यहाँ पर किंगरे को भी ये मैसेज मिल जाता है कि उसके साथ ऐसा हुआ है, जिसके बाद वो उसे बचाने के लिए चल पड़ती है। लेकिन यहाँ पर शैन आकर उससे कहता है कि तुम अपनी जान खतरे में उसके लिए क्यों डाल रही हो, क्या पता वो किंग डो ही ना हो। तब यहाँ पर किंगरे बताती है कि मुझे जादुई दरख्त से पता चलता है कि वो किंग धोती ही है और अब वो खतरे में है तो मैं उसे बचाने जा रही हूँ। अब यहाँ पर हम देखते हैं किंगरे उसकी जान बचाने के लिए उन चुड़ैलों के अड्डे पर पहुंच जाती है, जहाँ पर वो देखती है वो सारी चुड़ैलें किंग धोती को बांध कर रखी हैं। अब यहाँ पहुंच जाने के बाद किंगरे और यहाँ की चुड़ैलों के बीच बहुत तेज लड़ाई होती है और आखिरकार वो चुड़ैलें वहां से भाग जाती हैं। अब यहाँ पर किंग धोती को लगता है कि आखिर क्यों किंगरे ने अपनी मेरी जान बचाने के लिए अपनी जान को खतरे में डाला और यहाँ पर किंग धोती को किंगरे के लिए कुछ ना कुछ तो फील होने लगता है। दूसरी तरफ हम मास्टर को देखते हैं जो ये कह रहा होता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि हमारी तरफ एक चुड़ैल आ रही है। तब यहाँ पर वो वॉरियर्स मास्टर को बताते हैं कि किंग धोती को बचाने के लिए पर्वत की चुड़ैल वहां पर आई है, जिसकी तलाश आपको थी, लेकिन यहाँ पर किंग धोती उसे अपना दिल दे बैठा है। तब यहाँ पर मास्टर अपने वॉरियर को कहता है कि जाओ उस चुड़ैल को पकड़कर मेरे पास लेकर आओ और अगर इसके लिए किंग धोती खिलाफ हो तो उसे भी मार देना। अब अगले दिन हम देखते हैं कि किंग धोती और किंगरे एक दूसरे के साथ उस दरख्त से विश मांग रहे होते हैं। तभी वहां पर वो मास्टर के वॉरियर्स आ जाते हैं और यहाँ पर वो किंग धोती से कहते हैं कि किंगरे को हमारे हवाले कर दो और यहाँ पर इनके साथ साथ उनका मास्टर भी मौजूद होता है। तब यहाँ पर किंग धोती कहता है कि ये ऐसी चुड़ैल नहीं जो आप लोगों को नुकसान पहुंचाएगी। तब यहाँ पर उनका मास्टर कहता है कि तुम उसके प्यार में अंधे हो चुके हो, जिसके बाद किंग धोती किंगरे को लेकर वहां से भागने लगता है। अब यहाँ के बाकी वॉरियर्स भी उसका पीछा कर रहे होते हैं। अब यहाँ पर ये दोनों अपनी जान छुड़ाकर भाग ही रहे होते हैं, तभी मास्टर किंगरे को पकड़ने वाले होते हैं, लेकिन तभी किंग धोटी अपनी जान खतरे में डालकर किंगरे को बचा लेता है। तभी ये लोग किंग धोटी पर अटैक कर देते हैं, जिसकी वजह से किंगरे को गुस्सा आ जाता है और वो देखते ही देखते बहुत बड़ी स्नैक बन जाती है, जिसके बाद वो उन सब पर अटैक करने लगती है। यहाँ पर किंग धोटी किंगरे से कहता है कि तुम अपने असली फॉर्म में आ जाओ, लेकिन किसी पर भी अटैक मत करो। इतने में ही मास्टर किंगरे पर अटैक कर देते हैं, जिसके बदले में वो भी मास्टर पर अटैक कर देती है, जिसकी वजह से मास्टर नीचे जाकर गिर जाता है। तब यहाँ पर मास्टर किंग धोटी से कहता है कि देखा, मैंने कहा था ना चुड़ैल चुड़ैल ही होती है, लेकिन तुम तो इस चुड़ैल के प्यार में अंधे हो चुके थे। तब यहाँ पर किंग धोटी को भी यकीन हो जाता है कि वो आखिर चुड़ैल के वश में आ चुका है, इसकी वजह से वो अपने मास्टर के साथ गद्दारी कर रहा है। जिसके बाद किंग धोटी गुस्से में आ जाता है और वो अपनी जादुई तलवार को उठा लेता है, जिसके बाद वो किंगरे जो की सांप बनी होती है उसके इर्द गिर्द एक चक्कर बना देता है। अब यहाँ पर वो अपनी जादुई शक्तियों से किंगरे को मारने वाला होता है। तभी यहाँ पर शेंग आ जाता है जो कि उन सब पर अटैक कर देता है और किंगरे को अपने साथ लेकर वहां से जाने लगता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि किंगरे की तबीयत बहुत ज्यादा खराब होती है, जिसके बाद देखते हैं कि शांग अपनी सारी शक्तियां किंगरे को दे देता है क्योंकि उसकी शक्तियां खत्म हो चुकी थी, जिसकी वजह से वो मरने के कगार पर पहुंच गई थी, जिसकी वजह से यहाँ पर देवता भी नाराज हो जाते हैं और वो शांग की सारी शक्तियां छीनने लगते हैं। लेकिन उसे अपने दोस्त के लिए ऐसा करना बिल्कुल सही लगा था और वो ऐसा कर कर किंगरे की जान बचा लेता है। अब दूसरी तरफ हम मास्टर को देखते हैं जो कि किंगरे से मिली हुई शक्तियों को अपने अंदर इंजेक्ट कर लेता है, जिसकी वजह से वो बहुत ही ताकतवर बन जाता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि किंगरे की शक्तियां इस्तेमाल करने के बाद मास्टर बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो जाता है। और यहाँ पर हमें एक चीज का और पता चलता है कि मास्टर ही सारे चुड़ैलों का किंग होता है, बस उसे वही जादुई शक्तियां चाहिए थी जो कि पर्वत के उस तरफ थी, लेकिन अब तो वो जादुई शक्ति हासिल कर चुका है, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज्यादा ताकतवर हो चुका है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि मास्टर की काली शक्तियां बहुत ज्यादा ताकतवर हो जाती हैं, जिसके बाद वो अपने सारे वॉरियर्स को भी मार देता है और उनकी शक्तियों को ले लेता है। अब यहाँ पर मास्टर एक चुड़ैल से कहता है कि हम अभी उस दरख्त पर जाएंगे जहाँ पर वो सारी शक्तियां छिपी हैं और हम उस दरख्त की शक्तियों को भी हासिल कर लेंगे। और तभी हमें पता चलता है कि यहीं खिड़की के पास किंग धोटी भी मौजूद होता है, जो कि इनकी हो रही तमाम बातों को सुन लेता है, जिसके बाद वो वहां से सीधा उस पर्वत के लिए निकल पड़ता है, इससे पहले कि वो चुड़ैल और उनका मास्टर वहां पर आकर उस दरख्त को बर्बाद कर दे। अब इसके बाद हम देखते हैं कि किंगरे को जब होश आता है तो वो शैंग के पास जाती है जो कि दरख्त के पास बैठा होता है। यहाँ पर वो उसे कहती है कि मुझे पता है तुमने अपनी पूरी शक्तियों को मुझे दे दिया है और तुम अब एक आम इंसान बन चुके हो। तब यहाँ पर किंगरे कहती है कि मुझे तुम्हारी बात मान लेनी चाहिए थी कि वो मेरा वाला किंग धोती नहीं है। तब यहाँ पर शैंग उसे बताता है कि नहीं, मैंने उसे पास से देखा है, वो तुम्हारा ही किंग धोती है। और तभी इतने में देखते हैं कि वो मास्टर वहां पर पहुंच जाता है। तब यहाँ पर वो किंगरे से कहता है कि मैं तुम सबको यहाँ पर मारने वाला हूँ और इस दरख्त की शक्ति को हासिल करने वाला हूँ। तब यहाँ पर किंगरे कहती है कि तुम्हें इन सबको मारने से पहले मुझसे लड़ना होगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर किंगरे और मास्टर के बीच में बहुत ही खतरनाक लड़ाई होती है, जहाँ पर बहुत सारे भूत और चुड़ैल भी किंगरे का साथ देते हैं। लेकिन यहाँ पर ये मास्टर बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो चुका होता है और तभी वो किंगरे की दोस्तों पर अटैक कर देता है और उन सबको मार डालता है। अब यहाँ पर वो मास्टर किंगरे पर बहुत ही खतरनाक अटैक करने वाला था, तब तक शांग बीच में आ जाता है, जिसकी वजह से उसकी भी मौत हो जाती है। अब यहाँ पर शैंग को अपने हाथ में मरता हुआ देखकर किंगरे को बहुत गुस्सा आता है, जिसके बाद वो फिर से अपने असली फॉर्म स्नैक में आ जाती है और मास्टर पर बहुत बुरी तरीके से अटैक करने लगती है। लेकिन यहाँ पर यह मास्टर उसके अटैक से बचता जाता है। अब यहाँ पर वो किंगरे पर फाइनल अटैक करके उसे मारने ही वाला होता है। तभी यहाँ पर किंग धोती भी आ जाता है और वो मास्टर से कहता है कि मैंने तुम्हें अपना मास्टर समझा था और तुम्हारे लिए मैंने कितने लोगों को मार डाला, लेकिन तुम तो खुद ही एक शैतानों के राजा हो। अब यहाँ पर किंग धोती मास्टर को अपनी बातों में फंसाए रखता है और इसी का फ़ायदा उठाकर किंगरे उस पर अटैक करने वाली होती है। लेकिन यहाँ पर मास्टर भी अपनी काली शक्तियों का इस्तेमाल करके एक बहुत ही बड़े मेढक में बदल जाता है, जिसके बाद यहाँ पर हमें बहुत ही खतरनाक फाइट देखने को मिलती है। और यहाँ पर किंगरे मास्टर के बीच बहुत देर तक लड़ाई होती है, जो कि एक बहुत ही बड़े मेढक और एक बहुत ही बड़े सांप के बीच में होती है। अब यहाँ पर मास्टर अपनी डेविल शक्तियों का इस्तेमाल करता है पूरी तरीके से, जिसकी वजह से किंगरे काफ़ी जख्मी हो जाती है और एक साइड पर गिर जाती है। अब हम देखते हैं किंगरे अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल पूरी ज़ोर लगाकर करती है, जिसके बाद वो काफ़ी जख्मी भी हो जाती है, लेकिन वहाँ पर मास्टर मारा जाता है। अब डेविल मास्टर के मर जाने के बाद जब किंगरे की आँख खुलती है तो वो देखती है कि उसका किंग डोटी भी वहीं पर बेहोश पड़ा होता है और वो यहाँ पर कहती है कि हम इस जन्म में तो नहीं मिल सके, लेकिन अगली जन्म में ज़रूर मिलेंगे। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि किंग डोटी के सीने में दर्द होने लगता है, जिस पर किंगरे कहती है कि अब उसका भी अंतिम वक्त आ चुका है। अब यहाँ पर किंगरे किंग धोती के सीने पर सर रखकर सो जाती है और यहाँ पर उनको देवता शक्तियों का गलत इस्तेमाल करने की वजह से उनको सजा देते हैं और इनकी तमाम जादुई शक्तियों को निकाल लेते हैं, जिसके बाद वो किंगरे को एक छोटा सा सांप बना देते हैं और किंगरे के सांप बनते ही वो मुरझाया हुआ दरख्त फिर से हरा भरा हो जाता है, जिसी दौरान यहाँ पर किंग धोती की भी आँख खुल जाती है और यहाँ पर वो छोटा सांप बने हुई किंगरे को अपने साथ में ले लेता है, जिसके बाद वो यहाँ से जाने लगता है और इसी को दिखाते हुए इस मूवी का यहीं पर एंड हो जाता है।